साथियों, आजकल आपने सुना होगा, देश में बहुत बोला जाता है, सब दूर सुनाई देता है, वोकल फॉर लोकल। जो अपने घर के आसपास चीजें बन रही हैं, स्थानीय स्तर पर बन रही हैं, उस पर मान करना, उसका गर्व करना, उसे प्रोत्साहित करना, यही है वोकल फॉर लोकल। लेकिन ये वोकल फॉर लोकल की भावना तब और मजबूत होगी जब इसे Ek Bharat-Shreshtha Bharat की भावना से शक्ति मिलेगी। हरियाणा की किसी चीज के संबंध में मैं तमिलनाडु में रहता हूं, मुझे गर्व होना चाहिए। केरल की किसी चीज का मैं हिमाचल में रहता हूं, मुझे गर्व होना चाहिए। एक क्षेत्र के लोकल प्रोडक्ट पर दूसरा क्षेत्र भी गर्व करेगा, उसे प्रोत्साहित करेगा, तभी लोकल प्रोडक्ट की पहुंच देश भर में होगी। उसमें एक ग्लोबल प्रोडक्ट बनने की ताकत पैदा होगी। साथियों, ये वोकल फॉर लोकल, ये आत्मनिर्भर भारत अभियान, इनकी सफलता आप जैसे नौजवानों पर टिकी हुई है। और आज जब मेरे सामने NCC और NSS के इतने सारे नौजवान हैं, उनको तो शिक्षा दीक्षा शिस्त सब यही दिख दिया जाता है। मैं आज आपको एक छोटा सा काम देना चाहता हूं और देश भर के हमारे NCC के नौजवान मुझे जरूर इस काम में मदद करेंगे। आप एक काम कीजिए, सुबह उठ करके रात को सोने तक जिन चीजों का आप उपयोग करते हैं, टूथपेस्ट हो, ब्रश हो, कंघा हो, कुछ भी, कुछ भी, घर में एसी हो, मोबाइल फोन हो, जो भी, जरा देखिए तो कितनी चीजों की आपको जरूरत होती है दिन भर में, और उसमें से कितनी चीजें हैं जिसमें हमारे देश के मजदूर के पसीने की महक है, कितनी चीजें हैं जिसमें हमारे इस महान देश की मिट्टी की सुगंध है। आप चौंक जाएंगे, जाने अनजाने में इतनी चीजें विदेश की हमारे जीवन में घुस गई हैं, हमें पता तक नहीं है। एक बार उस पर देखेंगे तो पता चलेगा कि आत्मनिर्भर भारत बनाने का सबसे पहला कर्तव्य हमें से शुरू होना चाहिए। इसका मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपके पास कोई विदेशी चीज है तो कल जाके फेंक दो, ये मैं नहीं कह रहा हूं। मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि दुनिया में कोई अच्छी चीज हो हमारे यहां न हो तो उसको लेने से मना करें, ये नहीं हो सकता। लेकिन हमें पता तक नहीं है, ऐसी ऐसी चीजें हमारे रोजमर्रा की जिंदगी में हमसे, हमें एक प्रकार से गुलाम बना दिया है, मानसिक गुलाम बना दिया है। मेरे नौजवान साथियों से मैं आग्रह करूंगा, NCC NSS के शिस्तबद्ध नौजवानों से आग्रह करूंगा, आप अपने परिवार के सबको बिठा करके जरा सूची बनाइए, एक बार देखिए, फिर आपको कभी मेरी बात को याद नहीं करना पड़ेगा। आपकी आत्मा कहेगी कि हमने हमारे देश का कितना नुकसान कर दिया है। साथियों, भारत आत्मनिर्भर किसी के कहने भर से ही नहीं होगा, बल्कि जैसा मैंने कहा, आप जैसे देश के युवा साथियों के करने से ही होगा। और आप ये तब और ज्यादा बेहतर तरीके से कर पाएंगे जब आपके पास जरूरी स्किल सेट होगा। साथियों, स्किल के कौशल के इस महत्व को देखते हुए ही 2014 में सरकार बनते ही स्किल डेवलपमेंट के लिए विशेष मंत्रालय बनाया गया। इस अभियान के तहत अब तक साढ़े पांच करोड़ से अधिक युवा साथियों को अलग-अलग कला और कौशल की ट्रेनिंग दी जा चुकी है। कौशल विकास के इस कार्यक्रम के तहत सिर्फ ट्रेनिंग ही नहीं दी जा रही, बल्कि लाखों युवाओं को रोजगार और स्वरोजगार में मदद भी की जा रही है। लक्ष्य ये है कि भारत के पास स्किल युवा भी हो और स्किल सेट के आधार पर उन्हें रोजगार के नए अवसर भी मिले।